नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल के ऊपर। आज की वीडियो में दोस्तों बात करेंगे Aadhar Center के बारे में और जानेंगे कि आप अपना खुद का एक Aadhar Center कैसे ओपन कर सकते हैं। इसके लिए आपको किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी, कौन से डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट होगी, आपको कितनी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी या फिर आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर पाएंगे और सबसे बड़ी बात इसके अंदर आप मंथली कितने रुपए कमा सकते हैं। इन सब बातों के बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों इस वीडियो के अंदर। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं Aadhar Center के बारे में। तो दोस्तों आज इंडिया के अंदर हर पर्सन के पास अपना आधार कार्ड है, चाहे छोटे बच्चे हो, बड़े बूढ़े हो, लेडीज हो, जेंट्स हो, सभी के पास अपना आधार कार्ड है। आधार कार्ड एक इंपॉर्टेंट आईडी है जिससे किसी पर्सन का एड्रेस पता चलता है और उसकी आइडेंटिफिकेशन पता चलती है कि वो कहाँ का रहने वाला है और कितनी एज है उसकी। ऐसे एक इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है आधार कार्ड और सभी के पास आधार कार्ड है तो किसी न किसी को आज आधार कार्ड के अंदर कोई ना कोई अपडेट जरूर कराना पड़ता है। जैसे कोई मोबाइल नंबर अपडेट करवाना पड़ता है या फिर एड्रेस चेंज करवाना पड़ता है। ऐसे बहुत सारे काम आधार कार्ड के अंदर होते हैं और इसलिए आज Aadhar Center की इतनी ज्यादा रिक्वायरमेंट है। दोस्तों जब छोटा बच्चा पैदा होता है तो उसका आधार कार्ड बनवाना पड़ता है, उसके अंदर टाइम टू टाइम अपडेट करवाने पड़ते हैं, मोबाइल नंबर अपडेट करवाना पड़ता है, ऐसे बहुत सारे अपडेट करवाने पड़ते हैं। इसलिए दोस्तों आज Aadhar Center के अंदर इतनी ज्यादा भीड़ आपको मिलेगी। पहले क्या होता था कि जो भी आधार कार्ड के अंदर कोई भी काम होता था वो csc के अंदर जाके आप करवा सकते थे, लेकिन अब भी क्या हुआ है कि कोई भी आपको काम हो वो आपको Aadhar Center के अंदर अंदर ही करवाना पड़ता है, क्योंकि दोस्तों गवर्नमेंट ने थोड़े से रूल टाइट किए हैं जिससे अभी कोई भी आपको आधार कार्ड के अंदर काम होगा तो वो आपको Aadhar Center के ही अंदर करवाना पड़ेगा, बाहर आप नहीं करवा सकते। पहले आप किसी भी jan seva kendra हो गया या फिर कोई भी ई मित्र का काम करने वाला हो गया, इन ऐसे जाके कहीं भी आप अपना काम करवा सकते थे, लेकिन अब भी Aadhar Center की रिक्वायरमेंट बढ़ चुकी है। और दोस्तों आज बहुत सारे लोग हैं जो अपना Aadhar Center ऑपरेट कर रहे हैं और अच्छा पैसा कमा रहे हैं, क्योंकि दोस्तों आज आधार कार्ड सभी के पास है तो अपडेट टाइम टू टाइम होते रहते हैं, तो अच्छा कस्टमर बेस है। तो दोस्तों यदि आप भी अपना Aadhar Center ओपन करना चाहते हैं तो आप अपनी एक सुपरवाइजर आईडी लेकर अपना Aadhar Center ओपन कर सकते हैं और अच्छा पैसा बना सकते हैं। सबसे पहले बात आई दोस्तों यदि आप अपना Aadhar Center ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको किस किस चीज की रिक्वायरमेंट होगी। तो दोस्तों रिक्वायरमेंट की बात करें तो सबसे पहले आपके पास होनी चाहिए एक बिल्डिंग या फिर एक शॉप, उसके बाद आपके पास होनी चाहिए प्रॉपर इन्वेस्टमेंट, उसके बाद आपको कुछ मशीनें खरीदनी पड़ेगी, कुछ इक्विपमेंट्स खरीदने पड़ेंगे, वो हम आपको आगे बताएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको इलेक्ट्रिसिटी और इंटरनेट कनेक्शन की रिक्वायरमेंट होगी। इन सभी चीजों के साथ दोस्तों आप अपना Aadhar Center ओपन कर सकते हैं और अच्छा पैसा इसके अंदर बना सकते हैं। अब बात आई दोस्तों Aadhar Center के अंदर क्या क्या काम किए जाते हैं। तो दोस्तों Aadhar Center की बात करें तो कोई भी आधार के आधार कार्ड के अंदर अपडेट करना हो सभी काम Aadhar Center के अंदर किए जाते हैं। जैसे नया आधार कार्ड बनवाना हो या फिर मोबाइल नंबर चेंज करना हो, नाम चेंज करना हो, एड्रेस चेंज करना हो, पिता का नाम चेंज करना हो या फिर जन्म तिथि चेंज करनी हो, ऐसे कोई भी अपडेशन हो आधार कार्ड के अंदर सभी चीजें आधार कार्ड सेंटर के अंदर किए जाते हैं, यानी Aadhar Center के अंदर किए जाते हैं। अब बात आई दोस्तों आप अपना Aadhar Center ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कितनी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी या फिर किस किस चीज़ के ऊपर आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो दोस्तों जी, आप अपना Aadhaar Center ओपन करना चाहते हैं, इसके अंदर इन्वेस्टमेंट सबसे पहले दोस्तों आपको शॉप के ऊपर करनी पड़ेगी, उसके अंदर थोड़ा सा इंटीरियर बनवाना पड़ेगा, फिर आपको इक्विपमेंट्स खरीदने पड़ेंगे, कंप्यूटर, लैपटॉप, ये इक्विपमेंट्स आपको सभी इक्विपमेंट्स खरीदने पड़ेंगे, उनके ऊपर आपको खर्चा करना पड़ेगा। फिर दोस्तों आपको कुछ मशीनें खरीदनी पड़ेगी, जैसे मोर्फ होगी, थंब मशीन होगी, आयरिस जैसी मशीन होगी, वे मशीनें आपको खरीदनी पड़ेगी, तो उनके ऊपर खर्चा करना पड़ेगा। उस, उसके बाद दोस्तों आपको कुछ डॉक्यूमेंटेशन तैयार करवाने पड़ेंगे, तो उनके ऊपर आपको खर्चा करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको बिजली कनेक्शन, इंटरनेट कनेक्शन, उसके बाद आपको पावर बैकअप के लिए खर्चा करना पड़ेगा। तो इन सभी चीजों के लिए दोस्तों आपको कम से कम दो से तीन लाख रुपए का खर्चा करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर मशीनें बहुत महंगी आती है, उसके बाद इक्विपमेंट्स बहुत महंगे आते हैं, उसके बाद इंटीरियर हो गया, पावर बैकअप हो गया, ये सभी चीजों मिलाकर कम से कम दो से तीन लाख रुपए आराम से आपको खर्चा करना पड़ेगा यदि आप एक अच्छा Aadhaar Center चलाना चाहते हैं तो। क्योंकि दोस्तों उसमें सभी प्रकार की मशीनें आपके पास होनी चाहिए, तभी आप आधार का काम कर सकते हैं, वरना दोस्तों आप आधार का काम नहीं कर सकते। इसलिए सभी मशीनें आप खरीद के एक अच्छा सेंटर आप चला सकते हैं। अब बात आई दोस्तों दी आप अपना Aadhaar Center ओपन करना चाहते हैं तो आपके पास कौन कौन से इक्विपमेंट्स या फिर मशीनें होनी चाहिए। तो दोस्तों दी इक्विपमेंट्स या फिर मशीनों की बात करें तो इसके अंदर बहुत सारे इक्विपमेंट्स और मशीनों की रिक्वायरमेंट होती है। सबसे पहले दोस्तों आपके पास लैपटॉप या एक डेस्कटॉप होना चाहिए, उसके बाद आपके पास एक स्कैनर कैमरा होना चाहिए, उसके बाद दोस्तों आपके पास जीपीएस ट्रैकर होना चाहिए, फिंगरप्रिंट स्कैनर होना चाहिए, आयरिस स्कैनर होना चाहिए, जीपीएस प्रिंटर होना चाहिए। तो इन सभी इक्विपमेंट्स के साथ दोस्तों आप अपना एक Aadhaar Center ओपन कर सकते हैं और अच्छी कमाई इसके अंदर कर सकते हैं। अब बात आई दोस्तों दी आप अपना एक Aadhaar Center ओपन करना चाहते हैं तो आपको इसके अंदर कौन से डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट होगी। तो दोस्तों डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो सबसे पहले जो भी अपना Aadhaar Center ओपन करना चाहता है उसके सभी पर्सनल डॉक्यूमेंट होने चाहिए, जैसे Aadhaar card, PAN card, voter card, इसके साथ बैंक स्टेटमेंट होगी, इसके साथ मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ऐसे सभी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए यदि आप अपना Aadhaar Center ओपन करना चाहते हैं तो। उसके बाद दोस्तों आपके पास अपना करेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए, पुलिस से वेरिफिकेशन आपको करवानी पड़ेगी। उसके बाद आपको किसी भी बैंक से वीसीआईडी लेनी पड़ेगी। बहुत सारे प्राइवेट बैंक और गवर्नमेंट बैंक अपनी वीसीआईडी देते हैं, तो आप किसी भी बैंक से अपनी वीसीआईडी ले सकते हैं। वो वीसीआईडी दोस्तों आपको Aadhaar Center चलाने में काम आएगी, तो आपको वीसीआईडी जरूर लेनी पड़ेगी। दोस्तों हम आपको लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर देंगे, वहां से आपको वीसीआईडी के लिए जानकारी मिलेगी क्या होती है वीसीआईडी या फिर आप किस प्रकार से वीसीआईडी ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको N S E I T, N S E I T certificate बनवाना पड़ेगा। उसके बगैर दोस्तों आप अपना Aadhaar Center नहीं चला सकते। एन एस ई आई टी का मतलब होता है दोस्तों national stock exchange information technology. इससे आपको अपना सर्टिफिकेट तैयार करवाना पड़ेगा, जिसके ऊपर आपका certificate number, education qualification, secondary language या फिर ई ए कोड और रजिस्टर कोड, ये सभी चीजें आपको सर्टिफिकेट के ऊपर मिलेगी। जैसे हमने आपको दिखाया है स्क्रीनशॉट लेके, ये सभी चीजें N S C से आपको अप्रूव करवानी पड़ेगी, यहाँ से सर्टिफिकेट मिलेगा, फिर आप अपना Aadhaar Center चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको बता दें, आजकल दोस्तों Aadhar Center के नाम से बहुत ज़्यादा फ्रॉड चलता है। बहुत सारे लोग आपको मिल जाएंगे जो कहेंगे इतने पैसे लेके आपको Aadhar Center दिलवा देंगे, वो दिलवा देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं दोस्तों। आप पहले अप्लाई करें, फिर इसका पेपर दें, पेपर देने के बाद आपको सुपरवाइजर आईडी मिलेगी, फिर आप अपना आराम से Aadhar Center चला सकते हैं। दोस्तों आप किसी भी प्रकार के फ्रॉड के अंदर ना आए, आप अपनी लीगल प्रोसेस से ही अपना Aadhar Center चलाएं, जिससे सबसे पहले आप इस पेपर की तैयारी करें। पेपर देने के बाद आपको सुपरवाइजर या फिर ऑपरेटर की आईडी मिलेगी। सुपरवाइजर की आईडी आपके पास होगी तो आप किसी भी लोकेशन पर अपना Aadhar Center चला सकते हैं। अब बात आई दोस्तों, आप किस प्रकार से Aadhar Center के लिए अप्लाई कर सकते हैं या फिर कौन-कौन सी कंपनी के Aadhar Center चलते हैं, ये कैसे आप चेक कर सकते हैं, जिससे आप उन कंपनियों के साथ जुड़कर एक लीगल प्रोसेस के साथ अपना Aadhar Center चला सकते हैं। तो दोस्तों आप सबसे पहले यूडीआई की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएं, यानी unique identification authority of India की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएं। जब दोस्तों आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आएंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो आप यहाँ से सब चीज़ें चेक कर सकते हैं, आधार कार्ड के बारे में या फिर Aadhar Center के बारे में आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन इस वेबसाइट से मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों। फिर दोस्तों आपको ऊपर की तरफ कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे माई आधार हो गया। माई आधार के अंदर दोस्तों आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, ऐसे बहुत सारी चीज़ ले सकते हैं यहाँ से। दूसरा दोस्तों अबाउट यूडीआई के ऊपर जब कर्सर लेके जाएंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। इनमें से दोस्तों आपको आधार डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप आधार डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, Aadhaar generation programme in agency, यानी जितनी भी एजेंसी इसके अंदर काम करती है उनकी लिस्ट आ जाएगी और वो एजेंसी कितने Aadhar Center आज के टाइम चला रही है वो लिस्ट आ जाएगी आपके सामने। आपके सामने लिस्ट है दोस्तों, जैसे कौन-कौन सी कंपनी Aadhar Center आज के टाइम चला रही है, ये प्रॉपर लिस्ट है। आप इनमें से किसी भी कंपनी से कांटेक्ट करके अपना Aadhar Center ओपन कर सकते हैं। दोस्तों ये जितनी भी आपके सामने एजेंसी दी गई है इनमें से दोस्तों आप वही एजेंसी सिलेक्ट करें जिनके अच्छे Aadhar Center चलते हैं और आपने कौन सी कंपनी का Aadhar Center देखा है उसी हिसाब से आप इनमें से किसी भी कंपनी से कांटेक्ट कर सकते हैं। आपके सामने पूरी लिस्ट आ जाएगी और यहाँ से आप सब कुछ चेक कर सकते हैं। और आज तक कितने भी Aadhar Center चल रहे हैं या फिर कितनी एजेंसी आज के टाइम काम कर रही है, टोटल डाटा आपको यहाँ से मिल जाएगा। यहाँ से दोस्तों आपको देखना सबसे पहले कि कौन सी कंपनी अच्छे से Aadhar Center चला रही है, फिर उससे कांटेक्ट करेंगे, फिर कंपनी के साथ जुड़ेंगे और फिर आपको Aadhar Center की आईडी दी जाएगी और उसके बाद ही दोस्तों आप लीगल प्रोसेस से अपना Aadhar Center चला सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप Aadhar Center लीगल तरीके से चला सकते हैं। इसके लिए दोस्तों registration आपको करना पड़ेगा। registration के बाद ही दोस्तों आप अपना Aadhar Center ओपन कर पाएंगे। और दोस्तों आपको बता दें, यदि आप Aadhar Center के लिए एग्ज़ाम देना चाहें तो दोस्तों सबसे पहले आप एग्ज़ाम के लिए registration करें, उसकी फ़ीस कटवाएं।
फिर दोस्तों आपको बता दिया जाएगा कि आपका एग्ज़ाम कब हो, कब होगा। एग्ज़ाम के बाद दोस्तों यदि आपने एग्ज़ाम पास किया तो आपको सुपरवाइज़र आईडी या फिर ऑपरेटर आईडी दी जाएगी और यदि आपको सुपरवाइजर आईडी मिल जाए तो डायरेक्ट आप अपना Aadhaar Center चला सकते हैं और एक अच्छा पैसा कमा सकते हैं। अब बात है दोस्तों, यदि आप अपना एक Aadhar Center चलाना चाहते हैं तो इसके अंदर आपको किस प्रकार से कमाई होगी या फिर आप मंथली कितने रुपए कमा सकते हैं। तो दोस्तों जी Aadhar Center के अंदर कमाई की बात करें तो आपने देखा है दोस्तों, आप कोई भी आधार कार्ड के अंदर अपडेट करवाते हैं, कहीं भी जाके किसी भी Aadhar Center के अंदर जाते हैं तो वहाँ अलग अलग सर्विस के अलग अलग रुपए लिए जाते हैं। जैसे यदि आपको फोटो अपडेट करवानी है तो उसके आपको पैसे देने पड़ेंगे सौ से डेढ़ सौ रुपए। यदि आप मोबाइल नंबर अपडेट करवाते हैं तो उसके पैसे देने पड़ेंगे। यदि आप पिताजी का नाम चेंज करवाते हैं तो उसके पैसे देने पड़ेंगे। तो ऐसे दोस्तों आधार कार्ड सेंटर के अंदर, ऐसे दोस्तों Aadhar Center के अंदर कस्टमर द्वारा फीस दी जाती है अलग अलग सर्विस के लिए, जिसमें से दोस्तों कुछ रुपए गवर्नमेंट की फीस होती है और कुछ रुपए Aadhar Center के ओनर के होते हैं। जैसे आपसे सौ से डेढ़ सौ रुपए Aadhar Center के अंदर फोटो अपडेट के लिए तो उसमें से पचास रुपए गवर्नमेंट की फीस है और सौ रुपए आपसे लिए जाएंगे उसके अंदर ओनर ओनर द्वारा। तो उसके अंदर सौ रुपए सर्विस के हिसाब से ओनर के बच जाएंगे और पचास रुपए गवर्नमेंट के खाते में चले जाएंगे, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर गवर्नमेंट की फीस भी होती है तो गवर्नमेंट की फीस कटने के बाद जो पैसे बचते हैं वो ओनर के होते हैं और वो दोस्तों ओनर के ऊपर डिपेंड है कि किस सर्विस के कितने रुपए है। वैसे तो दोस्तों गवर्नमेंट द्वारा रूल सेट किए गए हैं तो उनके अकॉर्डिंग आपको फीस देनी है और उतनी ही फीस आपको गवर्नमेंट की देनी है और उतनी ही फीस गवर्नमेंट को जाती है और उसके बाद जो बचता है वो ओनर को दिया जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों हर एक सर्विस के रुपए इसके अंदर अलग होते हैं। और मंथली कमाई की बात करें दोस्तों, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके Aadhar Center के अंदर मंथली कितने कस्टमर विजिट कर रहे हैं। यदि आपकी अच्छी सर्विस है और आप अच्छे कस्टमर को अपने Aadhar Center तक लेके आ रहे हैं तो आप आराम से पचास हजार रुपए, लाख रुपए तक इस business के अंदर कमा सकते हैं। लेकिन दोस्तों यदि कस्टमर कम है तो आपके पैसे कम भी हो सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर उसके अंदर डिपेंड करेगा कितने कस्टमर आ रहे हैं। यदि कस्टमर ही थोड़े तो दोस्तों आप क्या पता बीस से तीस हजार रुपए भी कमाएं और कस्टमर अच्छे तो क्या पता पचास हजार लाख, पचास हजार लाख रुपए भी कमा सकते हैं। तो आपके ऊपर डिपेंड है आप किस प्रकार से सर्विस अपने कस्टमर को दे रहे हैं। और दोस्तों आपको बता दें इसके अंदर दोस्तों आप Aadhar Center चला सकते हैं और यदि आप एक्स्ट्रा सर्विस प्रोवाइड करना चाहे अपने कस्टमर को, जैसे पैन कार्ड की होगी या दूसरी सर्विस होगी, तो आप अलग से एक टेबल डेस्कटॉप लगवा के दूसरी जगह वो भी सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, जिससे आपके कस्टमर बढ़ेंगे। क्योंकि दोस्तों यदि आपके साइड में यदि पैन कार्ड या फिर ऑनलाइन ऑफलाइन फॉर्म की शॉप है तो वहाँ कस्टमर जो आएंगे वो आपकी शॉप के ऊपर भी आएंगे आधार कार्ड के अंदर अपडेट करवाने के लिए और आपकी शॉप से वहाँ भी जाएंगे। तो ऐसी सर्विस दोस्तों आप अपने कस्टमर को प्रोवाइड कर सकें तो आप अपनी कमाई को इस business के अंदर बढ़ा सकते हैं और मंथली आप पचास हजार रुपए, लाख रुपए तक आराम से कमा सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना एक Aadhar Center चला सकते हैं और अच्छी कमाई इस business के अंदर कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप इसके बारे में और ज्यादा विस्तार से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं और यदि आपका कोई भी सवाल या फिर क्यूरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतनी, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और किसी भी business से संबंधित जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।